नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। सरकारी नौकरी पाने का आपके पास ज़बरदस्त मौका है। सीधी भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है। तीन जिले से नई भर्ती संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आया हुआ है, जिसमें नई भर्ती और पुरानी भर्ती संबंधित जानकारी आपको मिलेगी। सहायक ग्रेड थ्री स्टेनोग्राफर के पदों पर जॉब पाने का ज़बरदस्त मौका है। अच्छी खासी सैलरी सेवन लेवल सेवन का सैलरी आपको मिलेगा। तो आवेदन प्रक्रिया से लेकर समस्त जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहे। यदि आप चैनल में नए इसी प्रकार के नए अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की महत्वपूर्ण वीडियो। देखिए, पहले पुरानी भर्ती के बारे में जानकारी दे देते हैं, फिर नई भर्ती के बारे में शुरू करेंगे। कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी जिला मुंगेली से सूचना आया हुआ है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, लिखित परीक्षा के मेरिट के आधार पर दस्तावेज सत्यापन में पात्र पाए जाने पर समस्त प्रक्रिया पूर्ण कर निम्नांकित पदों हेतु चयन एवं प्रतीक्षा सूची जारी की जा रही है। देखिए, महंत जगन्नाथ दास शासकीय इंग्लिश स्कूल लोरमी सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला सहायक भौतिक और स्वामी आत्मानंद इंग्लिश स्कूल पथरिया तो कंप्यूटर शिक्षक के पदों पर जो चयन सूची और प्रतीक्षा सूची जारी कर दी गई है। अधिक जानकारी के लिए आप इस वेबसाइट पर देख सकते हैं या आपको यह पीडीएफ सीधे टेलीग्राम ग्रुप से मिल सकता है। जैसा कि देखिए, चयन सूची और प्रतीक्षा सूची जारी कर दी गई है दोनों स्कूल के लिए। नेक्स्ट देखिए, कार्यालय उप संचालक कृषि सह परियोजना प्रबंधक डब्ल्यूसीडीसी जिला दुर्ग द्वारा आवश्यक सूचना आया हुआ है। इसमें विभिन्न प्रकार के पदों के लिए जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है उनका दावापत्ति सूची का प्रकाशन किया गया। दावापत्ति निराकरण उपरांत कंप्यूटर कौशल परीक्षा तथा अन्य निर्धारित मापदंडों के आधार पर वरीयता सूची तैयार की जाएगी। कुछ आयोजकों द्वारा यह संज्ञान लाया गया है कि उन्हें अनजान व्यक्ति द्वारा फोन कर नियुक्ति करवाने के संबंध में राशि की मांग की गई है। तत्संबंध में सूचित किया जाता है कि इस प्रकार के फर्जी फ़ोन कॉल पर विश्वास न करें। तो दो है बीस चार दो हज़ार तेईस को दावापत्ति सूची का प्रकाशन किया गया। उसके बाद कौशल परीक्षा के लिए वरीयता सूची तैयार की जाएगी। तो आप ध्यान रहे, सतर्क रहे, किसी भी प्रकार के फ़ोन कॉल पर आप विश्वास न करें। अब बात करते हैं सरकारी नौकरी के पदों पर भर्ती। कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश धमतरी जिला धमतरी द्वारा विज्ञापन जारी किया गया। चौबीस चार दो हज़ार तेईस की स्थिति में यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है। आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की प्रारंभिक तिथि पच्चीस चार दो हज़ार तेईस प्रातः ग्यारह बजे से प्रारंभ हो गया है और आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि चौबीस पाँच दो हज़ार तेईस संध्या पाँच बजे तक आप आवेदन कर सकते हैं। कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश धमतरी के सामान्य स्थापना में निम्नानुसार स्टेनोग्राफर हिंदी सहायक ग्रेड थ्री के समकक्ष निष्पादन लिपिक आदेश का लेखक एवं साक्ष्य लेखक के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं, जिसके अनुसार विज्ञापित पदों का निम्नानुसार विवरण है। इस प्रकार देखिए, स्टेनोग्राफर के पदों के लिए एक पोस्ट और सहायक ग्रेड थ्री के तीन पोस्ट है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आरक्षित अनारक्षित पदवार इस प्रकार से दिया गया है। महत्वपूर्ण टिप जैसा कि आप देख सकते हैं, ये आप इन सभी टिप को आप स्वयं पढ़ सकते हैं। तो पचास परसेंट आरक्षण के आधार पर यह जो है भर्ती निकाला गया है। आगे देखिए, भर्ती हेतु पात्रता की शर्तें। तो स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए योग्यता की बात की जाए तो देखिए, छत्तीसगढ़ वेतन पुनरीक्षण नियम दो हज़ार सत्रह अंतर्गत वेतन मैट्रिक्स लेवल सेवन अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ। शैक्षणिक योग्यता किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अनारक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम पैंतालीस प्रतिशत, आरक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश शीघ्र लेखन या मुद्रा लेखन परीक्षा बोर्ड या शासन द्वारा मान्यता प्राप्त किसी अन्य समकक्ष बोर्ड द्वारा हिंदी शीघ्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र हो और या फिर किसी विश्वविद्यालय या राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से diploma in computer application D प्रमाण पत्र के साथ एम एस वर्ड तथा इंटरनेट का न्यूनतम ज्ञान होना चाहिए। हिंदी कंप्यूटर टाइपिंग में पाँच हज़ार की प्रति डिप्रेशन होना चाहिए। इसी प्रकार सहायक ग्रेड थ्री के समकक्ष पद के लिए जो योग्यता है सेम है और सभी जानकारी सेम है। वेतन इसके लिए बात की जाए तो वेतन लेवल उन्नीस हज़ार चार पाँच सौ से बासठ हज़ार तक सैलरी रहेगा। आयु संबंधी जानकारी देखिए तो आयु संबंधी न्यूनतम 18 वर्ष, अधिकतम 30 वर्ष और छूट जो दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा तो अधिकतम 40 वर्ष तक आपको छूट दिया जाएगा और 45 वर्ष से अधिक छूट किसी भी कैंडिडेट को नहीं दिया जा सकता। आयु संबंधी जानकारी के लिए आपको अपना हाई स्कूल का सर्टिफिकेट आपको भेजना होगा। छत्तीसगढ़ राज्य के बाहर अन्य राज्य के आवेदकों के लिए अधिकतम आयु सीमा तीस वर्ष ही रहेगी। तो छत्तीसगढ़ के बाहर के राज्य के भी निवासी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उच्चतर आयु सीमा में छूट इस प्रकार से दिया गया है। तेरह पेज के या पीडीएफ है, या पीडीएफ आपको सीधे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। अन्य शर्तें, आवेदक को भारत का नागरिक होना चाहिए, रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना चाहिए। कोई भी उम्मीदवार जिसने विवाह के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु से पूर्व विवाह कर लिया है नियुक्ति के पात्र नहीं होगा। कोई भी उम्मीदवार जिनके एक से अधिक पति पत्नी जीवित है नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होगा। तो इस प्रकार से नियम निर्देश दिया गया है। प्रथम वर्ष आपको सैलरी सत्तर परसेंट, द्वितीय वर्ष अस्सी परसेंट, तृतीय वर्ष नब्बे परसेंट राशि स्टाइपेंड के रूप में दे होगा। इस प्रकार से चौथे ईयर में आप जो है हंड्रेड परसेंट राशि पाएंगे। नियुक्ति तीन वर्ष की परीक्षा अवधि पर की जाएगी। तो चयनित उम्मीदवार को धमतरी जिले के बाह्य न्यायालयों में भी नियुक्ति की जा सकती है। तो आवेदन करने की तिथि में समस्त आवश्यक प्रमाण पत्र जीवित वैध होना चाहिए। मतलब जो भी आ, आ, जो सर्टिफिकेट है उनका जो आवेदन प्रारंभ होने से पहले रिजल्ट आ जाया रहना चाहिए, बाद में हो जाएगा ये वाला नहीं चलेगा। तो इस प्रकार से आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया देखिए। तो आवेदन पत्र विज्ञापन के साथ संलग्न प्रारूप में, इसमें संलग्न प्रारूप में आपको नीचे दिखाऊंगा। तो देखिए दिनांक पच्चीस चार पाँच दो हज़ार तेईस की संध्या पाँच बजे के उपरांत प्राप्त होने वाले आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। जिला एवं सत्र न्यायाधीश धमतरी को पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप आवेदन प्रेषित कर सकते हैं। देखिए आवेदन का प्रारूप मैं आपको नीचे दिखा दे रहा हूँ और विभिन्न प्रकार के इसमें नियम निर्देश दिए गए हैं। नियुक्ति हेतु चयन की प्रक्रिया इस प्रकार से किया जाएगा। पदवार आवेदनों की संख्या अधिक होने पर विज्ञापित पदों हेतु न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता स्नातक परीक्षा में प्राप्त अंकों की प्रवीणता के आधार पर एक पद पर पंद्रह के अनुपात में वर्गवार मेरिट सूची तैयार की जाएगी, जिसके अनुसार अभ्यर्थियों को कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा जाएगा। तो कौशल परीक्षा मान के चलो होगा क्योंकि बहुत सारे आवेदन जाएंगे। कौशल परीक्षा इस प्रकार से लिया जाएगा। देखिए स्टेनोग्राफर के लिए कौशल परीक्षा इस प्रकार से है। उसके बाद देखिए सहायक ग्रेड थ्री के लिए कौशल परीक्षा इस प्रकार से लिया जाएगा। तो देखिए डिक्टेशन टू जो त्रुटि रहेगा उसमें एक बटा पाँच अंक काटा भी जाएगा। तो इस प्रकार ध्यान रखेंगे, माइनस मार्किंग है मान के चलिए। चयन सूची एवं प्रतीक्षा सूची इस प्रकार से इस नियम के आधार पर तैयार करके आपको जो चयन सूची दिया जाएगा। अपूर्ण एवं त्रुटिपूर्ण जानकारी इस प्रकार से देखिए, महत्वपूर्ण निर्देश, इस निर्देश को आप ध्यान देंगे और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। तो ये रहा आवेदन का प्रारूप। इसी प्रारूप में भर करके आपको जिला एवं सत्र न्यायाधीश धमतरी के पते पर आप जो है आवेदन प्रेषित करेंगे। यदि आपको किसी भी प्रकार की कुछ डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़। आपको इस पेज को भी जो आवेदन पत्र में भेजना रहेगा, क्योंकि ये इसी को आपको प्रेस पत्र के लिए भेजा जाएगा।